Hello friends, amazing Amita kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे किचन में बन रही है एक प्रभावशाली आयुर्वेदिक दवा, जो जिसे हम कहते हैं सीतोपलादी। सितोपलादि का चूर्ण हमारे मार्केट में कई कंपनियों का मिलता है, पर आज जो मैं बता रही हूँ वो घर पर बनाने के लिए बता रही हूँ। अब बहुत ही आसानी से बन जाती है और इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। गले की खराश को दूर करता है, अस्थमा में भी बहुत फ़ायदेमंद होता है, एलर्जी दूर करता है, गले की सूखी और गीली खांसी में भी बहुत फ़ायदेमंद होता है, पाचन तंत्र को भी ये मजबूत रखता है और एनीमिया का भी इलाज करता है। इसे खाने से हमें एनीमिया में भी बहुत फ़ायदा होता है। तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद है, ये बच्चे बूढ़े सभी खा सकते हैं। इसे खाना कैसे है, हमें यहाँ पर एक चम्मच सितोपलादि चूर्ण हमें ले लेना है। बड़े एक चम्मच लेंगे, छोटे आधे चम्मच लेंगे बच्चे। हमें एक चम्मच हमारा जो पाउडर है उसे ले लेंगे और एक चम्मच शहद ले लेंगे। शहद के साथ मिक्स करके हम इसका एक पेस्ट तैयार करेंगे और उसी पेस्ट को हमें सुबह और शाम दोनों टाइम हमें इसे शहद के साथ लेना है। हमारे बहुत सारे शरीर की कमियों को ये हमारा पे, जो पेस्ट है बहुत सारी कमियों को दूर करता है। ये बहुत आसानी से बन भी जाता है और बहुत टेस्ट भी लगता है। बच्चे भी ना नहीं कहेंगे कि मम्मी हमको नहीं दो, मम्मी बच्चे कहेंगे कि माँ और दो। ये बहुत ही प्रभावशाली और बहुत शहद के साथ मिलने पर ये तो मीठा ही हो जा मीठा हो जाता है, इसमें कड़वाहट नहीं रहती है, इसलिए बच्चे भी आराम से खा सकते हैं, बूढ़े भी खा सकते हैं। हर उम्र के लोगों के लिए ये बहुत फ़ायदेमंद है। तो चलिए देखते हैं कि इसे हम किस तरह से बनाएंगे और इसके लिए हमें, इस चूर्ण के लिए, इस पेस्ट के लिए हमें क्या-क्या सामग्री की आवश्यकता है, जो आपको बाज़ार में, मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। आयुर्वेदिक दुकान में, कोई किराने के दुकान में, आयुर्वेदिक दुकान में आपको आसानी से मिल जाएगा। तो चलिए किचन की ओर देखें कि कैसे कैसे बनेगा हमारा ये चूर्ण, किस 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 सामग्री से बनता है। तो इसके लिए हमने हमने यहाँ पर 160 ग्राम बंसलोचन लिया है। बंसलोचन हमें मार्केट में मिल जाएगा कोई आयुर्वेदिक दुकान में, और जो पुराने दुकान है, पुराने किराने के दुकान, उसमें भी मिल जाता है। उसी हिसाब से हमें 80 ग्राम ताल मिश्री लेना है।
उसी हिसाब से हमें 40 ग्राम पीपल लेना है, छोटी इलायची 20 ग्राम लेंगे और दालचीनी 10 ग्राम लेंगे। आप इसको मात्रा को कम ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे मैंने 80 ग्राम ताल मिश्री लिया है, बंसलोचन 160 ग्राम, तो आपको अगर कम करनी है तो 80 ग्राम आप बंसलोचन ले लीजिए, ताल मिश्री 40 ग्राम ले लीजिए, पीपल आप 20 ग्राम ले सकते हैं, छोटी इलायची आप 10 ग्राम ले सकते हैं और दालचीनी 5 ग्राम। इस हिसाब से भी आप अगर कम बनाना है तो आप अपने हिसाब से इसे एडजस्ट करके आप इसे ले सकते हैं। तो चलिए इन सभी जो हमारी सितोपलादि चूर्ण बनाने में फ़ायदेमंद होती है और जो शरीर को बहुत फ़ायदा करती है, सारे सामान को हम मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ट्रांसफ़र करके हम इसका एक फाइन सा पाउडर तैयार कर लेंगे ताकि हमारा मुंह में रुखड़ा रुखड़ा ना लगे, खुरदरा ना लगे। इसलिए ये मेरा सीतो बंसलोचन जो है ये लोटस कंपनी का है। बंसलोचन कई कंपनी का आता है, कई कंपनियों का आता है। आप किसी भी कंपनी का ले लीजिए बंसलोचन और उसे जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये देखिए हमारा फाइन पेस्ट पाउडर तैयार हो गया है। इसे आप अगर और फाइन पाउडर चाहिए आपको तो आप इसको छलनी से छान सकते हैं, छान कर आप इसे रख सकते हैं। इसे हमें एक आप सूखा बॉटल ग्लास की ले सकते हैं, चाहे आप प्लास्टिक की ले रहे हैं तो बस धोया हुआ और धूप में सुखाया हुआ होना चाहिए, कोई गंदगी नहीं होना चाहिए। हमने यहाँ पर एक ग्लास का बॉटल लिया है, उसमें हम सारा जो हमारा चूर्ण है जो हमने पीस कर तैयार किया है उसे हम ले लेंगे। जैसा ज़रूरत रहेगा वैसा निकालेंगे और निकाल कर यूज़ करके इसे सील पैक करके रख देंगे तो हमारा बहुत दिनों तक हमारा ये चूर्ण चलेगा। और जिसे भी जब भी खांसी, सर्दी, गले की दर्द, पाचन क्रिया में तकलीफ़ होने लगे तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियोज़ अच्छी लगती है तो please like, share and subscribe ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारा लेटेस्ट वीडियो आप सभी को मिल सके। और एक कमेंट करके ज़रूर आप शेयर कीजिएगा कि ये चूर्ण आपके लिए फ़ायदेमंद है कि नहीं है।